हेलो दोस्तों, मैं Rishabh Chatterjee और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले फायर बोल्ट के सैटर्न SmartWatch के बारे में। तो वीडियो को पूरा देखिए, अगर यूजफुल लगे तो लाइक ज़रूर करना। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए और अगर आप इस प्रोडक्ट को खरीदने में इंटरेस्टेड है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं।
चलिए दोस्तों unboxing को स्टार्ट करते हैं। पहले तो आप बॉक्स देख लीजिए, बहुत यूनिक टाइप ऑफ बॉक्स, एकदम लंबा टाइप बॉक्स है, पूरा सील्ड पैक में आता है। तो पहले सील को हम कट कर लेते हैं ताकि बॉक्स को थोड़े अच्छे से देख पाए, एंड उसके बाद हम प्रोडक्ट को भी देखेंगे। तो यहाँ केयरफुली मैं इसको कट कर देता हूँ। ओके, कट हो गया है। ऑलराइट, तो पहले थोड़ा सा बॉक्स को देख लेते हैं क्या लिखा है। Fire Boltt Saturn Bluetooth calling smart watch, 1.78 inch का एमोलेड डिस्प्ले है। कैसे दिखने में रहेगा उसका स्टिकर, एम एस धोनी भी इधर है, तो hi Dhoni, how are you. Left side में देखेंगे तो pixel resolution, 110 plus sports mode, inbuilt mic and speaker, inbuilt games, IP67 water resistant. Right side Fire Boltt लिखा है, Bluetooth calling and again display के बारे में इंफॉर्मेशन। पीछे कुछ और इंफॉर्मेशन है जैसे camera control, music control, multiple watch faces, smart notification, weather updates, alarm, timer, stop watch, SpO2 monitoring, heart rate tracking, meditative breathing. Okay, चलिए बॉक्स तो हमने देख लिया। अभी खोलते हैं बॉक्स को एंड देखते हैं प्रोडक्ट कैसा है। तो ऐसे करके हम स्लोली खोल लेते हैं। ओके, जैसे आप खोलेंगे पहले तो फायर बोल्ट लिखा रहेगा। ओके, उसके बाद smart watch is in front, तो सामने ही आपको SmartWatch मिल जाएगा। SmartWatch को निकालते हैं, अभी साइड में रखते हैं। और क्या है बॉक्स में देख लेते हैं। ओके, तो पहले तो हमारा चार्जिंग केबल है, मैग्नेटिक टाइप, ऑलराइट। उसके बाद है मैनुअल, ओ लंबा मैनुअल दिया है इस बार। B S W zero eight five है मॉडल का नाम। मैनुअल आपको कुछ ऐसा मिलेगा। ओके, फिर वाउचर्स क्या क्या है देख लेते हैं। ऑल राइट, तो ये एक वाउचर है, वाउचर, ये है वारंटी कार्ड एंड ये एक और वाउचर। तो ये तो हो गया सब कुछ बॉक्स में जो मिलता है। अभी हम देख लेते हैं हमारा SmartWatch, जो हम सबको देखना है कैसा है SmartWatch. तो यहाँ से हम ये प्लास्टिक रैपर को खोल लेते हैं। Okay, plastic wrapper is out. सामने से आप देखिए फायर बोल्ट लिखा है। एक और प्लास्टिक है, इसको भी हम निकाल लेते हैं। ऑल राइट, तो ये है डिस्प्ले एमोलेड। राइट साइड में है बटन एंड माइक। इस साइड भी एक माइक का इनपुट है एंड ये है स्पीकर। पीछे हमारा सेंसर, स्ट्रैप आपको कुछ ऐसा मिलेगा। ठीक है, तो ये हो गया क्विक unboxing. अभी हम फर्स्ट टाइम सेटअप करेंगे दोस्तों। चलिए पहले SmartWatch को ऑन कर लेते हैं।
बटन को प्रेस करना है एंड वाइब्रेट हो गया एंड उसके बाद स्टार्ट हो गया है SmartWatch. Fire Boltt लिखा है, स्टार्ट हो गया, आप देख सकते हैं। Ignite the fire in you. अभी फर्स्ट चीज जो हमको करना है वो है पेयर करना है SmartWatch के साथ, स्मार्टफोन के साथ। तो ऐप का नाम है द फिट, इसको ओपन कीजिए। यहाँ पे अगर आपका अकाउंट है तो ठीक है, अगर अकाउंट नहीं है तो एक अकाउंट बनाना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे क्लिक कीजिए टू ऐड, फिर आप देखेंगे मॉडल का नाम आएगा which is B S W zero eight five. यहाँ पे मॉडल नेम आ गया है, तो इस पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे चेक करने से आप देखेंगे कनेक्टेड 50% बैटरी है। तो ये है हमारा इंटरफेस एंड, uh, वॉच फेसेस आपको दिखा देता हूँ। Okay, very important, pair and connect का फीचर आ गया है इधर। पेयर कर लीजिए ताकि ब्लूटूथ पेयरिंग हो जाए। आप देख सकते हैं इधर सिंबल आ गया है पेयरिंग का। ऑलराइट, अभी यहाँ पे चलते हैं राइट साइड में, ये है वॉच फेसेस जो SmartWatch में आता है। प्लस पे क्लिक कीजिए, ये रहा हमारा सब, अ, वॉच फेसेस। तो क्रिसमस थीम का अभी भी चल रहा है। अभी नीचे चलते हैं, आपको दिखाता हूँ और क्या क्या वॉच फेसेस है। ये सब वॉच फेसेस हमको मिल जाएगा। चलिए और नीचे चलते हैं, नीचे चलते हैं, चलते रहिए चलते रहिए, बहुत ऑप्शंस है। तो बेस्ड ऑन योर चॉइस आप सिलेक्ट कर सकते हैं कौन सा आपको अच्छा लग रहा है। ओके देखिए, तो ये हम लास्ट पे आ गए हैं। तो बहुत ऑप्शंस है, आप सिलेक्ट कर सकते हैं बेस्ड ऑन योर चॉइस। अभी हम देखेंगे SmartWatch को। ऑलराइट, तो ये क्लिक करते हैं, इस पे लॉन्ग प्रेस, वॉच फेस पहले चेंज कर लेते हैं। ओके, ये हो गया हमारा वॉच फेस चेंज। फिर राइट साइड स्वाइप करेंगे, steps, sleep, heart rate, BP, S P O two, phone call, A I voice, weather, add component. Okay, add component में क्या क्या है, alarm, stop watch, shutter, calculator, flash light, period, timer, message, ये सब हम ऐड कर सकते हैं। ओके, अभी राइट स्वाइप करेंगे तो फिर से हम मेन स्क्रीन पे आ गए। लेफ्ट स्वाइप करेंगे तो ये क्विक मतलब फंक्शंस सर्कुलर डायल में आएगा। फिर ऊपर से नीचे मैसेजेस, ऐसे करेंगे तो क्विक पैनल, ये सब फीचर्स के साथ सेटिंग्स में चलते हैं। ओके, ये सब हो गया सेटिंग्स। तो ये क्विक आपको ओवरव्यू था कैसे पेयरिंग करना है एंड SmartWatch का इंटरफेस।
unboxing भी हो गया, सेटअप भी हो गया। अभी हम बात करते हैं एक्सपीरियंस रिव्यू के बारे में। ये आप देख रहे हैं दोस्तों ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है एंड मैं अगर बटन को क्लिक करूंगा तो डिस्प्ले ऑन हो जाता है, ठीक है। तो this is normal display on. दिखने में दोस्तों एकदम प्रीमियम SmartWatch है, प्लस एमोलेड डिस्प्ले मिलता है तो एक अलग ही फीलिंग आता है। 1.78 इंच का डिस्प्ले है तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले फंक्शन के साथ भी आएगा।
ओवरऑल दिखने में भी अच्छा है Smartwatch एंड एमोलेड डिस्प्ले भी है। कंफर्ट की बात करें, वेरी इंपॉर्टेंट, जिनका थिन हैंड्स है उनके लिए ये एकदम परफेक्ट फिट है दोस्तों। आप देख सकते हैं थोड़ा भी नीचे, मतलब मैं पूरा टाइट भी नहीं किया हूं तो भी एकदम प्रॉपर टाइट है। थिन हैंड्स वालों के लिए this is a perfect Smartwatch. अगर आपका मीडियम साइज हैंड्स है उससे बड़ा है आपको कोई प्रॉब्लम होगा नहीं। ट्रैकिंग की बात करें तो सभी कुछ मिल जाता है, S P O two, heart rate, sleep tracking, step tracking, plus BP का भी इसमें ऑप्शन मिल जाता है। 110 प्लस स्पोर्ट्स मोड है तो स्पोर्ट्स मोड में बहुत ऑप्शन है दोस्तों, आपको कुछ ना कुछ चाहिए तो मिल ही जाएगा इसमें। ब्लूटूथ कॉलिंग भी इसमें आता है विच इज गुड, तो कॉल करना है या कॉल रिसीव करना है वो भी आप कर सकते हैं। इनबिल्ट गेम्स भी आता है, मतलब थोड़ा सा अगर आप टाइम पास खेलना चाहते हैं तो that is also possible. I P sixty seven water resistant है तो थोड़ा सा वाटर प्रोटेक्शन भी हमको मिल जाएगा। प्राइसिंग की बात करें दोस्तों, गुड क्वेश्चन। प्राइसिंग शुरू में थोड़ा ज्यादा ही वेरी होता है एंड एग्जैक्ट प्राइसिंग के लिए आपने ऑलरेडी पिक्चर तो देख ही लिया होगा वीडियो का, प्लस मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दूंगा ताकि एग्जैक्ट प्राइसिंग आपको मिल पाए, क्योंकि अगर मैं अभी कुछ प्राइसिंग बोलूं एंड थोड़ा देर बाद चेंज हो जाएगा तो आप बोलेंगे कि प्राइस ठीक नहीं था। तो एग्जैक्ट प्राइसिंग के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, लिंक क्लिक करिए, आपको प्राइसिंग मिल जाएगा। But overall a good AMOLED Smartwatch with Bluetooth calling and good for thin hands. Video अगर आपको यूजफुल लगा दोस्तों तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन में दबा दीजिए। Follow me on Instagram at the rate R C media house, R C M E D I A H O U S C. आज के लिए इतना था दोस्तों, फिर से अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।